cricket जगत के भगवान कहे जाने वाले Sachin Tendulkar master blaster के नाम से भी जाने जाते हैं। केवल सोलह वर्ष की उम्र में ही Sachin ने इंटरनेशनल cricket की शुरुआत कर दी थी। Sachin ने रिकॉर्ड की नई नई इमारतें खड़ी कर दी, चाहे वह वनडे में सबसे पहले दो सौ रन बनाना हो या फिर सौ अंतर्राष्ट्रीय शतक बनाना हो। देखें तो Sachin के और भी बहुत सारे रिकॉर्ड हैं जिन्हें बताने के लिए शायद बहुत समय लग जाए, लेकिन हम आपको रिकॉर्ड के इस बादशाह के बारे में कुछ ऐसी रोचक जानकारी बताएंगे जिन्हें सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि सबसे पहले Sachin एक फास्ट बॉलर बनना चाहते थे, लेकिन एम आर एफ फाउंडेशन के डेनिस लिली ने साल उन्नीस सौ सतासी में उन्हें खारिज कर दिया। डेनिस लिली ने Sachin को सिर्फ बैटिंग पर ध्यान देने के लिए कहा। जब Sachin दूसरे खिलाड़ियों के साथ अभ्यास करते थे तो उनके कोच स्टंप पर एक सिक्का रख देते थे और दूसरे खिलाड़ियों को बोलते थे कि वह Sachin को Bowling करे।
Are you all my personal dream?
जो खिलाड़ी Sachin को आउट कर देता था तो सिक्का उसका हो जाता था। यदि Sachin को कोई भी खिलाड़ी आउट न कर सका तो सिक्का Sachin का होता था। आपको जानकर और भी हैरानी होगी, Sachin के पास आज भी इस तरह के इकट्ठे हुए तेरह सिक्के हैं। उन्नीस सौ अट्ठासी में Mumbai के ब्रेबॉर्न स्टेडियम में भारत और पाकिस्तान के बीच एक अभ्यास मैच हुआ था।
Everything you know is in your mind.
इस मैच में Sachin ने पाकिस्तान के लिए फील्डिंग की थी। Sachin गेंदबाजी और बल्लेबाजी राइट हैंड से करते हैं, लेकिन लिखते लेफ्ट हैंड से हैं। इसके अलावा वह टेनिस भी लेफ्ट हैंड से ही खेलते हैं। Sachin ने उन्यासी मैचों के बाद पहली वनडे सेंचुरी बनाई थी, लेकिन इस दौरान Sachin ने सेवन टेस्ट सेंचुरी बना ली थी। दो हज़ार आठ में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच मोहाली में एक टेस्ट मैच हुआ था, जिसमें Sachin ने सर्वाधिक टेस्ट रन का रिकॉर्ड तोड़ा था। maidan पर इतना जश्न था कि आतिशबाजी की वजह से बीस मिनट तक खेल रोकना पड़ा ताकि धुआं हट जाए। Sachin cricket में ऐसे पहले बल्लेबाज हैं जिन्हें थर्ड अंपायर ने आउट दिया था। उन्नीस सौ बानवे में भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच हुए Durban test match में महान Fielder Jonty Rhodes के थ्रो पर थर्ड अंपायर ने Sachin को टीवी पर रिप्ले देखकर आउट करार दिया था।
Are you all my personal dream?
Sachin कभी-कभी अपने घर पर पत्नी अंजलि और बच्चों के लिए नाश्ता भी बनाते हैं। यही नहीं, उन्होंने साल उन्नीस सौ अंठानवे में पूरी टीम के लिए बैगन का भरता भी बनाया था। Sachin ने सबसे पहले बूस्ट कंपनी की तरफ से विज्ञापन किया था। Sachin के पिता एक उपन्यासकार थे। उन्होंने Sachin का नाम अपने प्रिय संगीतकार Sachin देव बर्मन के नाम पर रखा था। Sachin ने रणजी, दलीप और ईरानी ट्रॉफी के अपने पहले मैचों में ही शतक जमा दिए थे। ऐसा करने वाले वे भारत के इकलौते खिलाड़ी हैं। उनका यह रिकॉर्ड आज तक कोई भी तोड़ नहीं पाया है। Sachin ने अपना पहला first class cricket match Mumbai के लिए चौदह वर्ष की आयु में खेला था। Sachin ने रणजी ट्रॉफी के अपने पहले मैच में रवि शास्त्री के साथ पारी की शुरुआत की थी।
Sachin ने अपने पहले टेस्ट मैच में सुनील गावस्कर द्वारा गिफ्ट दिए गए पैड्स को पहना था। एफ वन रेस के चैंपियन माइकल शूमाकर ने दो हज़ार दो में Sachin को फरारी कार तब भेंट की थी जब उन्होंने सर डॉन ब्रैडमैन के उनतीस टेस्ट शतकों की बराबरी कर ली थी। Sachin ने यह कार दो हज़ार ग्यारह में सूरत के एक व्यापारी को एक पॉइंट पाँच करोड़ में बेच दी थी। इंग्लैंड के स्पिन गेंदबाज एक्सले गिल्स ने सबसे पहले Sachin को स्टंप आउट किया था। Sachin तेईस वर्ष की उम्र में पहली बार भारतीय टीम के कप्तान बने थे। Sachin ने भारत की तरफ से लगातार एक सौ पचासी वनडे मैच खेले हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है। साल उन्नीस सौ छियानवे और दो हज़ार तीन के वर्ल्ड कप में Sachin man of the tournament बने थे। Sachin को घड़ियां और सेंट्स खरीदने और उन्हें एकत्रित करने का बहुत शौक है। Sachin Tendulkar और गांगुली ने एक सौ अट्ठाईस मैचों में पारी की शुरुआत करते हुए कुल छह हज़ार दो सौ इकहत्तर रन बनाए हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है। लेकिन एक बार गांगुली मैच की पहली गेंद पर ही आउट हो गए थे और उसके बाद Rahul dravid Sachin के साथ बैटिंग करने आए तो कमाल ही हो गया। Sachin और राहुल ने धुआंधार बल्लेबाजी की और वनडे में तीन सौ इकतीस रन की रिकॉर्ड पार्टनरशिप कर डाली। तो गाइस, cricket के भगवान Sachin Tendulkar के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। video अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।